नमस्कार, मैं Astro Pramil chaturvedi. मित्रों, वर्तमान मौजूदा काल में भारत और चीन के सहसंबंध बिगड़ते नजर आ रहे हैं। China अपनी जमीन हड़पने की स्ट्रेटजी की बात करें, China अपनी विस्तारवादी नीति के तहत जो वर्तमान गलवान घाटी में जो स्ट्रेटजी के तहत जो पूरे विश्व का ध्यान आकर्षित कराता हुआ वर्तमान समय में एक पीड़ा का कारण बना हुआ है। मित्रों, आपको न्यूज़ के माध्यम से जानकारी हो भी रही होगी कि China की कम्युनिस्ट पार्टी अपने आंतरिक कलह से बचने के लिए अपने देश के वासियों का ध्यान को भंग करने की स्ट्रेटजी में China भारत से उलझता हुआ नजर आ रहा है। मित्रों, भारत और चीन के सहसंबंध जहां बिगड़ते नजर आ रहे हैं, जहां भारत शांति के दूत के रूप में पूरे विश्व के परिदृश्य में अपने स्वयं को अग्रसरित करते हुए दिखाई पड़ने वाला एक ऐसा आदर्शात्मक राष्ट्र के रूप में, एक सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के रूप में जाना जाता है, और आज वर्तमान समय में भारत की एक दुविधा बनी हुई है। न चाहने के बावजूद भी भारत शक्ति, शक्तिशाली तरीके से एक अपने सुंदर कूटनीतिक चाल के तहत, अपने दूरदर्शिता वाले रवैये के तहत China को घेर रहा है। हमारे देश के ओजस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के एक सुंदर अपने कार्यप्रणाली, एक ओजस्वी तरीके से स्वयं को रिप्रेजेंट करने के उस योग काल में आज वर्तमान समय में भारत की विदेश नीति गजब की है। आज हमारे साथ China के विरुद्ध में ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जापान, रसिया, बहुत सारे देश हमारे साथ खड़े हैं। आपको ऐसा महसूस भी होता होगा कि China के साथ एक पाकिस्तान है, दूसरा राष्ट्र उत्तर कोरिया है। परंतु मित्रों, ईश्वर करे कि विश्व युद्ध तीसरे की नौबत ना आए, जहां भारत की सुंदर अपने स्ट्रेटजी के तहत गलवान घाटी में जो 15 जून 2020 को जो हरकतें हुई, वह एक अक्षम अपराध की भांति China ने भारत के विरुद्ध उन्होंने गलत काम किया। भारत के जाबाज सैनिकों ने डटकर मुकाबला किया, जहां हमारे देश के 20 सैनिक शहीद हुए। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। परंतु हमारे देश के जाबाज सैनिकों ने 20 के बदले 40 को मार गिराया। मित्रों, युद्ध की नौबत न आए, ईश्वर से हम प्रार्थना करेंगे, परंतु वर्तमान मौजूदा काल में ग्रह गोचर की ऐसी संतुलित व्यवस्था क्या इशारा करती है, China की कुंडली क्या कहती है, भारत की कुंडली का क्या कहना है, और हमारे देश के ओजस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी की जन्म कुंडली क्या कहती है। मित्रों, भारत और China के सहसंबंध बिगड़ते चले आ रहे हैं। इसी संदर्भ में मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं ताकि मैं आपको यह बता सकूं, आपकी संकल्पना को पूर्ण करने की उस गुंजाइश में मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं। मित्रों, देश की कुंडली की शुरुआत करते हैं तो हमारे देश की वृषभ लग्न और कर्क राशि की जन्मपत्रिका है। दूसरा भाव और बारहवां भाव, यह दोनों भाव देश के, हमारे देश भारत देश के पड़ोसी देशों को इंडिकेट करने वाले दो मुख्य भाव हैं। दूसरा भाव जो मिथुन राशि का भाव है, उस मिथुन राशि से वर्तमान ग्रह गोचर की व्यवस्था में सूर्य, बुध और राहु गुजर रहे हैं। आपको जानकारी है 21 जून 2020 के उस सूर्य ग्रहण की तिथि में सूर्य, चंद्रमा, बुध वक्री और राहु चार ग्रहों की युति बनी थी। मित्रों, 15-16 जून के उस नियत तिथि में ही सूर्य जहां लैंड किया, अर्थात सूर्य गोचरी व्यवस्था में मिथुन राशि में प्रवेश कर चुके थे और यह समस्या 15 जून को ही गलवान घाटी में यह समस्या आई। China ने अप्रासंगिक तरीके से, छदम तरीके से, धोखेबाज वाली रवैया के तहत या भारत को घेरने के षड्यंत्र में शामिल हुआ, परंतु हमारे देश के जाबाज सैनिकों ने सुंदर तरीके से उन्हें जवाब दिया। मित्रों, मेरा आपको एक ध्यान आकर्षित कराने की उस स्ट्रेटजी में, उस तरीके मात्र में मेरा यह कहना है कि भारत की जन्म कुंडली के दूसरे भाव मिथुन राशि में जब तक राहु विराजमान रहेगा समस्या बनी रहेगी, अर्थात वह नियत तिथि है 23 सितंबर 2020। जब तक राहु भारत के लग्न कुंडली के दूसरे भाव में मिथुन राशि का विराजमान, अपने उच्च की राशि में विराजमान रहेगा, कलुषित करेगा, अशांति लाएगा। भारत के पड़ोसी देशों के सापेक्ष शांतिमय तरीके से ट्रीट न करने के इस योग काल में रूबरू कराएगा। China की कुंडली की बात करें तो मैं अपने YouTube चैनल के माध्यम से पहले के एपिसोड में बता चुका हूं कि 18 जून 2020 से 16 अगस्त 2020 तक के उस अंतराल तक के लिए मंगल China की मकर राशि, मकर लग्न की जन्मपत्रिका में तीसरे पराक्रम भाव की राशि में मीन राशि में जब तक मंगल विराजमान रहेगा, China अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगा, अपने आक्रामक रवैये को इंडिकेट करता हुआ कुछ ऐसा गलत कार्य कर जाएगा, अर्थात वह विश्व का ध्यान भी आकर्षित करने की उस स्ट्रेटजी में वह कुछ भी कर सकता है, अर्थात मिसाइल का परीक्षण भी कर सकता है, परमाणु परीक्षण भी कर सकता है और गलत कार्य करते हुए अपने शांति को भंग करने का प्रयास करेगा। 16 अगस्त 2020 से जैसे ही मंगल China की जन्म कुंडली के ग्रह गोचर की चौथे भाव की राशि मंगल अपने स्वयं की राशि में जैसे ही रोचक पंच महापुरुष योग का निर्माण कराएगा, China की आंतरिक कलह में बढ़ोतरी होगी, जो नियत तिथि 16 अगस्त 2020 से आगामी 45 दिनों की होगी।
मित्रों, China की मकर राशि मकर लग्न की जन्मपत्रिका है, जहां China की जन्म कुंडली में बुध की महादशा अक्टूबर 2019 से चल पड़ी है, जहां बुध वक्री है, निस्तेज है, अस्त है और बुध भाग्य भाव में उस China की मकर लग्न की कुंडली में भाग्य भाव में केतु और सूर्य से युतिबद्ध होते हुए विराजमान है। बुध छठे भाव शत्रु रोग व्याधि ऋण भाव का पहली राशि बुध की राशि मिथुन राशि, अर्थात China की बुध की महादशा बुध की अंतर्दशा काल जो पीड़ाकारी है, जहां बुध विवेक क्षमता को इंडिकेट करता है। भ्रमित तरीके से China कुछ गलत कार्य करने को उस स्ट्रेटजी में ऑलरेडी प्रवेश कर चुका है, अर्थात बुध की महादशा और बुध की अंतर्दशा काल China की जन्म कुंडली में फलित अवस्था में नहीं है। मित्रों, अगले पड़ाव में यदि हम अपने देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी की जन्म कुंडली, जो वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि की है, देश के प्रधानमंत्री जी की कुंडली के अष्टम भाव मिथुन राशि से राहु गुजर रहा है, जो 23 सितंबर 2020 तक रहना है। मित्रों, क्राइटेरिया के तहत अगर Astrology की बात करते हैं तो भारत की जन्म कुंडली वृषभ लग्न कर्क राशि की और भारत की कुंडली के तहत चंद्रमा की महादशा और शनि की अंतर्दशा काल में भारत चल पड़ा है। शनि 28 सितंबर 2020 तक अपने वक्र स्थिति में ग्रह गोचर की व्यवस्था में अपने स्वयं की मकर राशि में भारत की जन्म कुंडली के भाग्य भाव से गुजर रहा है। तात्पर्य मित्रों यही है कि 22 सितंबर 23 सितंबर 2020 जहां राहु चेंज होने वाला है ग्रह गोचर की व्यवस्था में, 28 सितंबर 2020 जहां शनि चेंज होने वाले हैं, अर्थात मार्गी होने वाले हैं। वहीं मित्रों आप ध्यान देंगे, सूर्य की वर्तमान ग्रह गोचर की जो व्यवस्था है, मिथुन राशि से सूर्य गुजर रहा है, जो 16 जुलाई 2020 तक मिथुन राशि में रहेगा। 16 जुलाई 2020 से 16 अगस्त 2020 कर्क राशि का सूर्य, 16 अगस्त 2020 से 16 अग-, 16 सितंबर 2020 सिंह राशि का सूर्य। मित्रों, जैसे कहावत है, कास्टिंग चल रही है, पिक्चर अभी बाकी है। मित्रों, मैं आपका ध्यान कहीं और आकर्षित, आकर्षित कराना चाहूंगा। प्रथम विश्व युद्ध की बात करते हैं, जुलाई 1914 की। उस विश्व युद्ध अर्थात उस जुलाई, उस नियत तिथि जुलाई 1914 की उस प्रथम विश्व युद्ध की उस ग्रहगोचर की व्यवस्था में सूर्य कर्क राशि का विराजमान थे। यदि हम द्वितीय विश्व युद्ध की बात करते हैं, जिसकी शुरुआत 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को हुई थी, उस ग्रह गोचर की व्यवस्था में सूर्य अपने स्वयं की सिंह राशि में विराजमान थे।
मित्रों, तात्पर्य है कि समस्या से निजात अभी भारत और China के जो कोरिलेशन है, इससे निजात अभी नहीं मिलने वाली है। 16 जुलाई 2020 से 16 सितंबर 2020 तक हमें अलर्ट रहने की आवश्यकता है। मित्रों, तीन फैक्टर की मैं बात करूंगा। प्रथम विश्व युद्ध और दूसरे विश्व युद्ध का ग्रह गोचर की व्यवस्था में जहां बृहस्पति वक्री थे, जब तक बृहस्पति ग्रह गोचर की व्यवस्था में वक्री रहेंगे तब तक समस्या बनी रहेगी। पहला फैक्टर। दूसरा फैक्टर, कर्क राशि का सूर्य का ग्रह गोचर और सिंह राशि का सूर्य का ग्रह गोचर अनुकूलता को इंडिकेट नहीं कर रहा है। मित्रों, तीसरा फैक्टर शुक्र, चूंकि भारत शुक्र के लग्न का है, वृषभ लग्न का है, प्रथम विश्व युद्ध और दूसरे विश्व युद्ध की उस गणितीय विश्लेषणात्मक ग्रह गोचर की व्यवस्था में शुक्र सिंह राशि का विराजमान था। मित्रों, अर्थात उसके लिए हम सबों को इंतजार करना होगा। मित्रों, वह समय 26 अक्टूबर 2020 तक हम सबों को सजग रहने की आवश्यकता है। अब भारत और China के कोरिलेशन की यदि बात करें, भारत और China के सहसंबंध की बात करें, सौर मंडल में ग्रह गोचर की व्यवस्था को हम डिनाइड नहीं कर सकते, चूंकि ग्रह गोचर की व्यवस्था जो कालपुरुष के रूप में जन्म कुंडली व्याख्यायित करती है, चाहे वह व्यक्ति विशेष की जन्म कुंडली हो या देश की कुंडली हो, इससे कोई अछूता नहीं है। मित्रों, विश्व युद्ध की नौबत का मूल कारण चूंकि राहु को राजनीति का कारक माना गया है और भारत की जन्म कुंडली के दूसरे भाव जो कुटुंब, कुल, खानदान, धन का, अर्थव्यवस्था का, पड़ोसी देशों का भाव में जहां राहु अपने उच्च की राशि से गुजर रहा है, 22 सितंबर तक हमें समस्या से रूबरू होने की उस गुंजाइश काल में हमें सजग रहने की आवश्यकता है। China की जन्मपत्रिका में मंगल एक विरोधक काल में China को ऑलरेडी एंट्री करा चुका है, जिसकी शुरुआत 18 जून, निकट भविष्य में देखा जाए 18 जून 2020 से कहानी कुछ और हो रही है। China के अगेंस्ट वाली मोड में China ऑलरेडी आ चुका है। शनि से हमारे देश की कुंडली प्रभावित है और 28 सितंबर 2020 को जहां शनि मार्गी होने वाले हैं, China के विरुद्ध भारत को सुंदर तरीके से विजयी हासिल होनी है, इसमें कोई किंतु परंतु वाली बात नहीं है। मित्रों, भारत की साख, भारत की गरिमा में वैसे भी बढ़ोतरी होने वाले उस कालचक्र में India आ चुका है। अर्थात 23 सितंबर 2020 को जैसे ही राहु भारत के लग्न वृषभ राशि में लैंड करेगा, अर्थात सितंबर 2020 से आगामी 18 माह का अंतराल भारत अपना परचम लहराएगा। मित्रों, भारत और चीन के सहसंबंध में कटुता का भाव की वर्तमान मौजूदा काल में उत्पत्ति जो हो रही है, China अपने विस्तारवादी नीति के तहत China की कम्युनिस्ट पार्टी अपने देश के वासियों का ध्यान भटकाव की उस स्ट्रेटजी में भारत से उलझता हुआ नजर आ रहा है। अर्थात आप यह भी देख सकते हैं कि China 14 देशों के साथ उलझता हुआ स्वयं अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारता हुआ दिखाई पड़ रहा है। मित्रों, समय का इंतजार करने की आवश्यकता है। ग्रह गोचर भारत के पक्ष में है। सौर मंडल के तहत ग्रहों का इशारा बहुत सुंदर है। हमें थोड़े समय के लिए सजग रहने की आवश्यकता है, अर्थात उस सितंबर 2020 का 28 सितंबर 2020, उसके पहले 23 सितंबर 2020, आगामी भविष्य की उस व्यवस्था में 26 अक्टूबर 2020 तक का समय की इंतजार करने की आवश्यकता है। मित्रों, एक छोटी सी व्याख्यान के तहत मैं एस्ट्रोलॉजर Pramil chaturvedi, नमस्कार।